अस्सलाम वालेकुम फूडीज़, welcome और welcome back to my channel tasty treats by Nikki. तो एक और नई रेसिपी के साथ मैं आई हूँ आज और काफ़ी दिनों के बाद लेकर आई हूँ एक और रेसिपी। थोड़ी मसरूफ़ थी, थोड़ी बिज़ी थी, थोड़ा सा ऑफ़ लेना था, पर मैं आ गई हूँ एक और रेसिपी लेकर। और आज की हमारी रेसिपी है Chicken Bharra Cream और ये बहुत ही अच्छी बनी थी, डिलीशियस बनी थी। ये मैंने खाई थी मामू के यहाँ पे मेरे, तो मैंने सोचा कि मैं इसे ट्राई करूँ और आप सबके साथ भी इसे मैं शेयर करूँ। तो ये है Ingredients, ये सिर्फ Marination के Ingredients है इसके। तो चलिए पहले हम Chicken को कर लेते हैं मैरिनेट। यहाँ पे मैंने लिया है 1/2 किलो Chicken. डाल देंगे इसके अंदर हम स्वाद के हिसाब से नमक, आधा टेबलस्पून डाल रही हूँ मैं Black pepper powder यानी काली मिर्च का पाउडर और 1 tbsp Garam masala powder, 1 tbsp ginger और गार्लिक यानी अदरक और लहसुन का पेस्ट और आधा नींबू का रस डालेंगे यहाँ पर हम। अब इसके बाद यहाँ पे मैं डाल रही हूँ 2 से 3 tbsp भर के हरी मिर्च का पेस्ट। सिर्फ हरी मिर्च को पीस लिया है थोड़ा सा पानी डालकर। उसके बाद हम यहाँ डालेंगे आधा कप भर के दही और उसके बाद हम डालेंगे आधा कप Cream. अमूल की फ़्रेश Cream यहाँ पे यूज़ की है मैंने। और अब हम इसे अच्छी तरीके से हाथों की मदद से मिक्स कर लेंगे और हमने इसे रखना है मैरिनेट करने के लिए। अगर आपके पास वक्त है, आपको बिल्कुल ही कोई घाई नहीं है बनाने की, तो आप इसे जो है मैरिनेट करने के लिए 3 से 4 घंटे रखिए या 2 से 3 घंटे। और अगर आपके पास टाइम नहीं है तो एटलीस्ट इसे आधा घंटा तो आप मैरिनेट करने के लिए ज़रूर रखिए। तो ये जा रहा है Marination के लिए। अब हम बढ़ते हैं आगे। तो हमारा नेक्स्ट प्रोसेस है preparation of the paste. Paste को बनाना है तो ये है उसमें यूज़ होने वाले Ingredients. चलिए करते हैं शुरू। तो यहाँ पे पहले अब मैं ले लूँगी एक कढ़ाई, थिक बॉटम कढ़ाई ली है मैंने और यहाँ मैं डाल रही हूँ 4 से 5 चम्मच तेल के। ऐसी बर्तन लेनी है जिसका तला जो है वो थोड़ा सा जाड़ा है, तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ लहसुन 3 से 4 कटे हुए। आप चाहे तो बिल्कुल बारीक काट कर भी डाल सकते हैं। बस थोड़े से लहसुन जब हमारे गोल्डनिश कलर में होने लगेंगे, पूरे नहीं, हल्के हल्के, हम डाल देंगे हमारी प्याज। तो यहाँ पे मैंने 3 से 4 लगभग मीडियम साइज़ की प्याज ली है और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ 1/4 कप यानी 1/4 कप काजू। अब हम इसे थोड़ा अच्छे से पका लेंगे तब तक कि जब तक कि हमारी जो प्याज है वो ट्रांसपेरेंट ना हो जाए, मतलब कि थोड़ी सी पक ना जाए, थोड़ी नरम ना हो जाए, तब तक हम इसे चलाते हुए पका लेंगे।
इस रेसिपी, मेरी जो रेसिपीज़ हैं उनको शॉर्ट में देखने के लिए आप मेरे इंस्टाग्राम चैनल को भी फॉलो कर सकते हैं। और भी बहुत सारी डिटेल्स हैं वहाँ पर, जल्दी से जाइए और ज़रूर फॉलो कीजिए। तो देखिए हमारा जो ये कांदा है ये लगभग होने वाला है। जब ये हो जाएगा, इसके अंदर हमने और कुछ ऐड नहीं करना है, बस इतना ही है सेकंड हमारा Preparation का प्रोसेस। तो ये मैंने कहा जैसे हो गया है, अब मैं इसे निकाल लूँगी ग्राइंडर में, मिक्सर ग्राइंडर में, और इसे मैं कर लूँगी ठंडा और मैं इसे पीस कर रख लूँगी। अब है यहाँ पे हमारा आगे का प्रोसेस। कढ़ाई में तेल ले लिया है मैंने, ये मैंने दो से तीन चम्मच भर के या लगभग चार चम्मच भर के तेल लिया है। तेल जब थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो हम यहाँ पे हमारा Marination वाला Chicken इसमें डालकर पका लेंगे अच्छे से। हमें इसे तब तक ही बस पकाना है जब तक कि हमारा Chicken थोड़ा सा ना पक जाए, लाइक फिफ्टी परसेंट, और हमारे जो Marination में मसाले यूज़ किए हैं हमने वो थोड़े से पक जाएं, बस उतना ही इसे पकाना है। ये वाला जो प्रोसेस है मैरिनेश मैरिनेटेड Chicken को जो हमें पकाना है वो सिर्फ आपने फिफ्टी परसेंट ही पकाना है, क्योंकि आगे Chicken और पकेगी तो वो ज़्यादा पकेगी तो बहुत ज़्यादा गल जाएगी। इसीलिए अभी हम जो Marination वाला के बाद का प्रोसेस है उसमें हम इसे सिर्फ फिफ्टी परसेंट तक ही कुक करेंगे, उससे ज़्यादा हम इसे कुक नहीं करेंगे। तो यहाँ पे भी ये लगभग होने को है। तो ये देखिए ये फिफ्टी परसेंट हो चुकी है और यहाँ पे ये जो है दूसरा बॉईल आ चुका है मेरे Marination के Chicken को जो मैंने पकाने के लिए डाला हुआ है। देखिए अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं और मेरी रेसिपी को पहली बार देख रहे हैं और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से जाइए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए। और अगर आप मेरी recipes देखते आ रहे हैं पहले से ही लेकिन आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भी जल्दी से जाइए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो जैसे मैंने आपको पहले बताया कि मेरी Chicken हो चुकी थी, फिफ्टी परसेंट कुक हो गई थी, तो मैंने उसे उतार लिया है, साइड में रख लिया है। अब यहाँ पे हमें इस तरीके से Chicken को थोड़ा सा हल्का सा इसका कलर चेंज होने तक हमने इसे आग के ऊपर इस तरीके से फ्राई कर लेना है। अगर आपके पास कोई और चीज़ है जैसे जिसे हम जो एक जाली आती है इसके लिए, अगर वो है तो आप उसका इस्तेमाल करके सारे चिकन्स उसके ऊपर रख दीजिए और उसे आग के ऊपर रख के कुछ देर के लिए पका लीजिए, जब तक कि हल्का हल्का सा उसको एक भुना हुआ कलर ना आ जाए, बस उसे ज़्यादा नहीं करना है हमें।
आपको चाहें तो सारे Chicken को कर लीजिए इस तरीके से, अगर आप चाहें तो कुछ को कीजिए और कुछ को रहने दीजिए। मैंने सारे Chicken को नहीं किया है, मैंने कुछ Chicken को आग पर इस तरीके से पकाया है और कुछ को मैंने वैसे ही छोड़ दिया है। अब इसके बाद बढ़ेंगे हम सेकेंड प्रोसेस की तरफ और ये है उसमें यूज़ होने वाले Ingredients. इसके अंदर स्टेप बाय स्टेप चीज़ें हैं, थोड़ी सी डिफ़िकल्ट है लेकिन बहुत ही ज़्यादा खाने में लजीज है। तो यहाँ पे है हमारा सेकंड मेन Preparation के लिए यहाँ पे मैं ले ली है तेल कढ़ाई के अंदर तीन से चार चम्मच भर के लिया है मैंने तेल। तेल गरम होते ही यहाँ पे मैंने डाल दिया है अदरक लहसुन का पेस्ट एक बड़ा चम्मच, Kasuri methi दो बड़े चम्मच। थोड़ा सा हम इसे पका लेंगे जब तक कि अदरक लहसुन का हल्का सा जो कच्चापन है वो चला जाए। उसके बाद हम इसमें डालेंगे काली मिर्च का पाउडर एक चम्मच। थोड़ी देर के लिए मिक्स करेंगे और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक तिहाई कप दही, यानी कि वन थर्ड कप दही। और इसके बाद में इसमें जाएंगी हमारी फिर से अमूल की फ्रेश Cream, सेम मेजरमेंट है वन थर्ड कप, यानी कि एक तिहाई कप भर के अमूल की Cream. दोनों का ही मेजरमेंट सेम रहेगा Marination में भी और इसमें भी। और उसके बाद यहाँ पे मैंने डाला है वो पेस्ट जो हमने बनाया था, कांदा और काजू और लहसुन का जो हमने पेस्ट बनाया था, ये वो पेस्ट है और यहाँ पे वो मैंने डाल दिया है। अब इसे हम थोड़ी देर के लिए चम्मच चलाते हुए पका लेंगे और अब डाल देंगे हम हमारी Chicken. Chicken डालेंगे कब, जब आप देख सकते हो साइड में देख रहे हो आप ये हल्का हल्का सा जो उबाल आ रहा है, बिल्कुल उसी के बाद आप उसके अंदर Chicken डाल देंगे। और पूरा जो Chicken का हमने पेस्ट जो हमने Marination का जो पूरा तैयार किया था, बाद में आप वो पूरा डाल दीजिएगा। और यहाँ पे अभी मैं डाल रही हूँ स्वाद के हिसाब से नमक, क्योंकि हमने नमक डाला है सिर्फ Marination के टाइम पे Chicken के लिए और उसके बाद हमने इसमें नमक नहीं डाला है। तो अभी हम यहाँ पे डाल देंगे इसमें नमक और इसे अच्छी तरीके से पकाना है। अच्छे से इसलिए पकाना है क्योंकि हमने Chicken को सिर्फ फिफ्टी परसेंट पकाया था और उसके बाद हमने Chicken को आग पे सिर्फ थोड़ा सा कलर का चेंज करने के लिए भूना था, बहुत ज़्यादा नहीं भूना है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है उसे। और जो नहीं भुने हुए Chicken है वो अभी यहाँ पे इसके अंदर इसके साथ जो है पक जाएंगे। तो इसे हम ढककर पका लेंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए। और कर ली है मैंने इसकी प्लेटिंग, बहुत ही सिंपल सी की है। तो इसे आप जो है तंदूरी रोटी के साथ खा सकते हैं, नान के साथ खा सकते हैं या नॉर्मल घर की वीट रोटी के साथ खा सकते हैं। तो रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।
और मेरी पिछली वीडियोस पर जो भी आप कमेंट्स करते हैं उसके लिए तहे दिल से आपका बहुत शुक्रिया, मुझे बहुत अच्छा लगता है। कनेक्टेड रहिए, कमेंट्स करते रहिए, मुझे इंतज़ार है आपके कमेंट्स का और आप इंतज़ार कीजिए मेरी रेसिपी का।